Hello students, Competition Community के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मैं कमलेश कुमार सिन्हा आपका स्वागत करता हूं। जो सब इंस्पेक्टर के लिए हमारी जो सीरीज चल रही है इतिहास की, और इतिहास में भी हम देख रहे हैं वो टॉपिक है आपका आधुनिक इतिहास, आधुनिक भारत का इतिहास। तो आधुनिक भारत के इतिहास के प्रश्नों का हम अध्ययन कर रहे हैं। उसके पहले आप कोशिश कीजिए कि पिछले कुछ वीडियोस को देख लीजिए ताकि आपका जो क्रम है वो बना रहे। और ये जो प्रश्न हम देख रहे हैं वो प्रीवियस एग्जाम में आए हुए हैं और आगे जो आगामी आपके सब इंस्पेक्टर के एग्जाम होने वाले हैं उसके लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इसे ध्यान से देखिए। चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, वर्ष 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य समझौता कराया गया था किनके द्वारा? किनके द्वारा? तो यहाँ पर यह समझौता कराया गया था बाल गंगाधर तिलक, बीजी तिलक लिखा हुआ है, बाल गंगाधर तिलक। इन्होंने क्या कराया था? मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में समझौता कराया था। अब ये टाइम को थोड़ा सा याद कीजिए, अगर पिछला वीडियो आपने देखा होगा तो पता होगा आपको कि वर्ष 1916 में एक और चीज हुई थी कि जो गरम दल, गरम दल और नरम दल, गरम दल नरम दल का विलय भी इसी समय हुआ था। इसी समय गरम दल और नरम दल को मिला लिया गया था। और गरम दल और नरम दल मिले थे उस समय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हो रहा था? लखनऊ में। लखनऊ में। इस कारण से कई बार इसे लखनऊ समझौता भी कहा जाएगा। लखनऊ समझौता याद रखिएगा। लखनऊ पैक्ट अगर पूछा जाए, लखनऊ पैक्ट, तो आप बताएंगे गरम दल और नरम दल के बीच में हुआ था लखनऊ पैक्ट। और जिस समय भी, इस समय बाल गंगाधर तिलक ने मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य भी समझौता कराया था। फिनिक्स फार्म कहाँ है? फिनिक्स फार्म, ये फिनिक्स फार्म आपको मिलेगा डरबन में, डरबन में दक्षिण अफ्रीका में, डरबन में दक्षिण अफ्रीका में। तो डरबन में दक्षिण अफ्रीका में 1904 में फिनिक्स फार्म बनाया गया था, फिनिक्स फार्म। अब थोड़ा सा देखिए, कई बार क्या होगा, अचानक से क्वेश्चन कोई भी देखेगा तो ये समझ नहीं पाएगा कि पूछा क्यों है, ये जगह क्यों इंपॉर्टेंट है। तो ये जगह इसलिए इंपॉर्टेंट है, अगर मैं ले जाऊँ आपको महात्मा गांधी की तरफ, महात्मा गांधी की तरफ ले चलूँ तो महात्मा गांधी जो थे, जो थे वकालत किया करते थे, एक बैरिस्टर थे, तो उन्हें अट्ठारह सौ तिरानवे को, अट्ठारह सौ तिरानवे को दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका अब्दुल्ला एंड कंपनी के द्वारा बुलाया गया था एक केस लड़ने के लिए। दक्षिण अफ्रीका बुलाया गया था गांधी जी को अट्ठारह सौ तिरानवे में। और उस वहीं जब केस लड़ने गए तो गांधी जी जो हैं वहाँ पर जो आपका भेदभाव उन्होंने देखा, नस्ली भेदभाव जब उन्होंने देखा तो वहाँ पर वो खुद ही आंदोलन करने लग गए। और उन्होंने एक फार्म बनाया था, जैसे यहाँ पर गुजरात में साबरमती आश्रम देखते हैं, वैसे उन्होंने फिनिक्स फार्म बनाया था। कहाँ? दक्षिण अफ्रीका में। साथ ही साथ उसी दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने एक बुक निकाली थी, एक पुस्तक निकाली थी, एक पत्रिका निकाली थी, जिसको बोलते हैं इंडियन ओपिनियन।
इंडियन ओपिनियन नाम से, इंडियन ओपिनियन नाम से उन्होंने यहाँ पर पुस्तकें भी निकाली थी। क्लियर है? तो उस चीज को याद रखें। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे? 1893 में गांधी जी दक्षिण अफ्रीका पहुंचे थे और ये वापस आए थे, वापस आए थे 1915 में, 1915 में महात्मा गांधी। और दिन भी याद रखिएगा, दिन भी इंपॉर्टेंट है, 9 जनवरी 1915, 9 जनवरी 1915 को गांधी जी भारत वापस आए। और याद रखिए उसी 9 जनवरी को, उसी 9 जनवरी को दिन को हम NRI day, non residential Indian day या बोलना चाहिए भारतीय प्रवासी दिवस, भारतीय प्रवासी दिवस के रूप में मनाते हैं। गांधी जी के वापस आने के दिन को भारतीय प्रवासी दिवस के रूप में मनाते हैं। 9 जनवरी को, 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? सी आर दास, दादा भाई नौरोजी, तिलक या गोपाल कृष्ण गोखले? गोपाल कृष्ण गोखले। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर है वह है option number D, option number D. तो जो गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे उनका नाम था गोपाल कृष्ण गोखले। अब दूसरा क्वेश्चन ये बनेगा कि महात्मा गांधी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? आध्यात्मिक स्पिरिचुअल गुरु, ठीक है, आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो आपको बताना होगा गांधी जी के जो आध्यात्मिक गुरु थे उनका नाम था Leo Tolstoy. Leo Tolstoy Gandhi ji के आध्यात्मिक गुरु। और इन्हीं लियो टॉल्स्टॉय के नाम पर टॉल्स्टॉय आश्रम या फार्म इन्होंने वहां दक्षिण अफ्रीका में भी बनाया था, बनाया था। जैसे फिनिक्स फार्म बनाया था वैसे टॉल्स्टॉय फार्म भी वहां पर बनाया था, जो इनके आध्यात्मिक गुरु थे लियो टॉल्स्टॉय। अगला क्वेश्चन, निम्न में से एक भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बारे में तो जानते ही होंगे, ये शुरुआत हुआ था 1930 में, बट पहली बार ये कौन से आंदोलन में इन्होंने इसका प्रयोग किया था? तो ये आंदोलन था आपका, आंदोलन था आपका चंपारण का। चंपारण में पहली बार गांधी जी ने सत्याग्रह किया था और इसी चंपारण में इन्होंने पहली बार सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया था, प्रयोग किया था। निम्नलिखित में से कौन सा सत्याग्रह है जिसका नेतृत्व गांधी जी ने, महात्मा गांधी जी ने नहीं किया? तो यहां पर देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन ये हुआ था वर्ष 1942 में और इसे कहीं ना कहीं गांधी जी ने ही शुरू किया था। फिर देखेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत गांधी जी ने 1930 में की थी, 1930 में की थी।
वैसे ही आप देखेंगे कि जो खेड़ा है, खेड़ा, इसमें भी गांधी जी शामिल थे और ये हुआ था खेड़ा सत्याग्रह 1918 में। तो यहाँ पर कौन सा ऐसा ऑप्शन दिख रहा है जो गांधी जी जिसमें शामिल नहीं थे? तो वो था बारदोली। बारदोली सत्याग्रह का जो नेतृत्व किया था वह सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बारदोली में, बारदोली के सत्याग्रह का नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। और यही बारदोली की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार का एक टाइटल भी, उपाधि भी दिया था। इस चीज को भी याद रखिए। अगला क्वेश्चन, किसने किसने महात्मा गांधी को, महात्मा गांधी को बापू, राष्ट्रपिता और अन्य नामों से जाना जाता है? वैसे ही जो है महात्मा नाम, महात्मा नाम या महात्मा जो टाइटल है किसने दिया था? जवाहरलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय, रविन्द्रनाथ टैगोर या सुभाष चंद्र बोस? सुभाष चंद्र बोस। तो यहाँ पर जो रविन्द्रनाथ टैगोर हैं उन्होंने गांधी जी को महात्मा उपाधि दी थी, रविन्द्रनाथ टैगोर। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? रविन्द्रनाथ टैगोर। साथ ही साथ सुभाष चंद्र बोस ने, सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी को, गांधी जी को राष्ट्रपिता भी कहा था। और यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो प्यार से गांधी जी को बापू भी कहा करते थे, बापू भी कहा करते थे। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किनसे जुड़ा है? किनसे जुड़ा है? चलिए देख लेते हैं चंपारण सत्याग्रह, जिसे हम जानते हैं कि गांधी जी जब 1915 में 1950 में भारत वापस आए तो उनका पहला सत्याग्रह मूवमेंट हुआ था, उसे बोलते हैं चंपारण सत्याग्रह। तो चंपारण सत्याग्रह जो संबंधित था वह था तीन कठिया पद्धति से, तीन कठिया पद्धति से। अब ये तीन कठिया पद्धति है क्या? तीन कठिया पद्धति अंग्रेजों के द्वारा लागू की गई एक नीति थी। इस पॉलिसी के तहत, इस नीति के तहत, तीन कठिया पद्धति के तहत किसी भी भूमि पर, किसी भी भूमि पर एक हिस्से पर, एक कुछ हिस्से पर, विशेष हिस्से पर आपको नील की खेती करनी कंपलसरी है, नील की खेती करना ही होगा। ये अंग्रेजों ने नियम बनाया था नील की खेती, और इसे ही बोला गया तीन कठिया पद्धति। अब ये तीन कठिया क्या है कि जैसे मान लीजिए पूरा ये भूभाग जो है बीस है, तो बीसवें के मान लीजिए किसी भाग में बीसवें के तीसरे भाग में, हर तीसरे भाग में, हर तीसरे भाग में क्या करना होगा आपको, नील की खेती करनी होगी। यानी ये टोटल आपका बीस है, तो ये तीसरे भाग में आपको क्या करना होगा, नील की खेती करनी होगी। और ये नियम कहाँ लगाया गया था, ये वाला जो तीन कठिया पद्धति है ये चंपारण बिहार में लगाया गया था, जहां चंपारण में जब गांधी जी जाएंगे तो किसी के बुलाने पर जाएंगे, उसका नाम भी आपको पूछेगा, तो उनका नाम था राजकुमार शुक्ल। चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी राम राज कुमार शुक्ल के बुलाने पर गए थे और ये गांधी जी का पहला सत्याग्रह था, पहला सत्याग्रह था। अगला देखिए, 1936 में लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अध्यक्ष किसे चुना गया था? 1936, 1936। तो इसका एनजी रंगा, नंबूद्रीपाद, सहजानंद सरस्वती या नरेंद्र देव। तो इसका करेक्ट आंसर होगा स्वामी सहजानंद सरस्वती को भारतीय किसान सभा का यहाँ पर अध्यक्ष चुना गया था 1936 में। अगला प्रश्न, रोलेट एक्ट, रोलेट एक्ट भारत में कब लागू किया गया? रोलेट एक्ट भारत में कब लागू किया गया? तो रोलेट एक्ट भारत में वर्ष 1919, 1919 में लागू किया गया रोलेट एक्ट। तो रोलेट एक्ट में होता क्या था, रोलेट एक्ट क्या था, ये कानून क्या था, उसे समझ लीजिए। रोलेट एक्ट में किसी भी व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर, केवल संदेह के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता है। और ये एक्ट अंग्रेजों ने क्यों लाया था? अंग्रेज चाहते थे कि क्रांतिकारियों को दमन किया जा सके, वो जो आंदोलन कर रहे हैं, जो कार्य कर रहे हैं, उसे खत्म किया जा सके। तो इन्होंने एक नियम बनाया था जिसमें बोला कि किसी को भी अगर ये गिरफ्तार करना चाहें तो ये केवल और केवल एक डाउट या संदेह के आधार पर गिरफ्तार कर सकते हैं। इसी कारण से इसका विरोध भी हुआ और इस रोलेट एक्ट को दूसरा नाम दिया गया था काला कानून। काला कानून, काला कानून भी रोलेट एक्ट को कहा गया। इसे और कहा जाता है बिना अपील, क्योंकि आप अपील नहीं कर सकते, बिना अपील, साथ ही साथ बिना वकील, कोई आप वकील नहीं कर सकते, कोई वकील नहीं कर सकते इस कानून में। साथ ही साथ अगर वकील नहीं है तो बिना दलील का कानून भी आप इसे बोलेंगे, बिना दलील, आप कोई दलील भी नहीं दे सकते। यानी बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील का कानून किसे कहा गया? रोलेट एक्ट को कहा गया। रोलेट एक्ट को, जिसे हम काला कानून के नाम से भी जानेंगे, काला कानून के नाम से भी। और इसकी शुरुआत हुई थी, इसे लागू किया गया था वर्ष 1919 में। जब रोलेट एक्ट लागू हुआ उस समय पर, उस समय पर भारत में, भारत में वायसराय कौन थे? तो Lord Irwin, Lord Reading, Lord Chelmsford, Lord Wavell. तो उस समय जो तत्कालीन वायसराय हुआ करते थे, जो प्रेजेंट टाइम में वायसराय थे, उनका नाम था लॉर्ड चेम्सफोर्ड। लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो थे 1960 से 1921 तक भारत में वायसराय बनकर आए थे, वायसराय बनकर आए थे। अगला क्वेश्चन, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? जलियांवाला बाग हत्याकांड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इससे रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न पूछेंगे, पूछे जाते हैं और पूछे गए भी हैं, तो ध्यान दीजिए। 5 मई 1919, 1 अप्रैल 1919, 13 अप्रैल 1919 या 29 ऑफ अप्रैल 1919। तो ये जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, यह हुआ था 13 अप्रैल 1919 को, 13 अप्रैल 1919 को। अब हुआ क्या था, जैसे मैंने बताया, पिछला मैंने बताया एक रोलेट एक्ट आया था, एक रोलेट कानून आया था, रोलेट कानून आया था। इस रोलेट एक्ट के तहत बिना संदेह के, यानी संदेह के आधार पर किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा सकता था। तो उस समय इसी रोलेट एक्ट के तहत दो लोगों को गिरफ्तार किया गया था। पंजाब के दो प्रमुख नेता थे जिनका नाम था सत्यपाल और एक का नाम था सैफुद्दीन कुचलू।
सैफुद्दीन किचलू। तो पंजाब के दो प्रमुख नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद, जिसके बाद लोगों की उग्र भीड़, यानी बोलना चाहिए लोग जो हैं एक जलियांवाला बाग में, अमृतसर के जलियांवाला बाग में इकट्ठा हो गए। और जब जलियांवाला बाग में इकट्ठा हुए तब यहाँ पर कहीं ना कहीं अंग्रेज अधिकारियों ने अंधाधुंध गोलियां इस भीड़ पर चलवा दी, जिसमें बहुत सारे लोग मारे गए, जिसे हम जलियांवाला हत्याकांड के नाम से जानते हैं, जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जानते हैं। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसके विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी? नाइटहुड की उपाधि। तो पिछला ही क्वेश्चन जो देखा हमने कि जलियांवाला बाग हत्याकांड जब हुआ तो बहुत सारे लोगों ने अपने टाइटल्स छोड़ दिए, उपाधियां छोड़ दी, जिसमें, जिसमें रविन्द्रनाथ टैगोर भी शामिल थे। और रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसी जलियांवाला बाग जनसंहार के, या हम बोलना चाहिए हत्याकांड के विरोध में अपना उपाधि त्यागा। इसके अलावा आप याद रखेंगे कि जो महात्मा गांधी है, महात्मा गांधी, महात्मा गांधी ने भी एक टाइटल छोड़ा था जिसे हम बोलेंगे कैसरे हिंद, केसरे हिंद। एक टाइटल महात्मा गांधी ने में त्याग दिया था, उसे बोलते हैं केसर ए हिंद। और ये केसर ए हिंद, केसर ए हिंद महात्मा गांधी को क्यों दिया गया था, उसे भी थोड़ा सा जान लीजिए। तो केसर ए हिंद का टाइटल महात्मा गांधी को अंग्रेजों के द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा दिया गया था। और अंग्रेजों के द्वारा क्यों दिया गया था, ये बात है 1914 की, जब वर्ल्ड वॉर, प्रथम वर्ल्ड वॉर यानी प्रथम विश्व युद्ध शुरू हो गया था। प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ और उसके बाद कहीं ना कहीं 1914 के बाद 1915 को गांधी जी भारत में आते हैं। और जब भारत में आते हैं तो भारत में आने के बाद वो देखते हैं कि यहाँ पर, यहाँ पर विश्व युद्ध में अंग्रेज जो हैं उनसे मदद मांगते हैं। और जब मदद मांगते हैं तो यहाँ पर भारतीय सैनिकों को, भारतीय लोगों को अंग्रेजों की सेना में जाने के लिए गांधी जी कहेंगे। इस कारण से गांधी जी को एक और शब्द कहा गया, एक वाक्य कहा गया भारतीयों के द्वारा, वो कहा गया भर्ती करने वाला सार्जेंट, भारतीयों के द्वारा भर्ती करने वाला सार्जेंट कहा गया, भर्ती करने वाला सार्जेंट कहा गया। अब इन्होंने अंग्रेजों की सेना में भारतीयों को भर्ती करवा दिया, इस कारण से अंग्रेज क्या हुए, खुश हुए। इस बात से अंग्रेजों को, अंग्रेजों को खुशी हुई। और अंग्रेज जब खुश हुए तब उन्होंने दिया गांधी जी को एक टाइटल केसर ए हिंद, केसर ए हिंद का टाइटल दिया। और जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तो इसी केसर ए हिंद के टाइटल को क्या किया गांधी जी ने, वापस लौटा दिया, वापस लौटा दिया। अगला क्वेश्चन, जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार ओ डायर को किसने मारा? ओ डायर को किसने मारा? देखिए ध्यान दीजिएगा, जब आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तो एक अधिकारी गए थे, एक अधिकारी गए थे, उनका भी नाम था डायर, बट उनका नाम क्या था, आर डायर।
जिन्होंने गोली चलाई थी उस भीड़ पर, जलियांवाला बाग की भीड़ पर जिन्होंने गोली चलाई, वो कौन थे? आर डायर। और उस समय पंजाब के तत्कालीन गवर्नर थे, तत्कालीन गवर्नर उनका नाम था ओ डायर। दोनों चीज को याद रखिए, पंजाब के तत्कालीन गवर्नर थे ओ डायर, ओ डायर। तो आपको पूछ रहा है कि ओ डायर को किसने मारा? आर डायर को नहीं, आर डायर ने तो गोली चलाया था, बट किसके बोलने पर? ओ डायर के बोलने पर इसने गोली चलाया था। एग्जाम में जब क्वेश्चन आया था ये वाला तो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हुआ था लोगों को, है ना। तो इस चीज को याद रखिए। तो यहाँ पर जब ओ डायर ने गोली चलवाई थी लोगों की भीड़ पर, तो इसका बदला लेने के लिए, बदला लेने के लिए वर्ष 1940 में, वर्ष 1940 में उधम सिंह लंदन गए और वहीं जाकर उन्होंने क्या किया, ओ डायर की हत्या कर दी, ओ डायर को मार दिया। तो उधम सिंह के ऊपर ओटीटी प्लेटफॉर्म में एक आपका वेब सीरीज भी बना था, जिसको शायद आप देखे भी होंगे। तो यही उधम सिंह है जिन्होंने इस हत्याकांड का बदला लिया था, बदला लिया था, इसी कारण से वह बना था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से किसने इस्तीफा दिया? तो यहां पर जैसे महात्मा गांधी के बारे में हमने जाना कि महात्मा गांधी ने केसर हिंद, महात्मा गांधी ने कौन सा टाइटल छोड़ा? केसर हिंद के टाइटल को त्याग दिया था। रविन्द्रनाथ टैगोर ने कौन सा त्यागा? रविन्द्रनाथ टैगोर ने यहाँ पे नाइटहुड की उपाधि छोड़ी थी, नाइटहुड, एक नाइटहुड की उपाधि थी, उसे छोड़ दिया था। और शंकरन नारायण थे जिन्होंने क्या दिया था, इस्तीफा दे दिया था वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से। और ये भारतीयों में एकमात्र थे जो वायसराय की कार्य पर कार्यकारिणी परिषद में शामिल हुए थे, शामिल हुए थे। ठीक है, तो उस चीज को याद रखिएगा। और कुछ चीजों को थोड़ा सा देखिए यहाँ पर, जब आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तो इसकी जांच के लिए भी कुछ कमेटियां बनाई गई थी, कुछ कमेटी बनी थी, उसे भी एग्जाम में पूछा जाता है, पूछा जाता है। तो जैसे आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ उसके बाद अंग्रेजों के द्वारा एक कमेटी बनाई गई, उसे बोला जाता है हंटर आयोग, हंटर कमीशन, हंटर कमीशन या हंटर आयोग बनाया गया अंग्रेजों के द्वारा। साथ ही साथ भारतीयों में, भारतीयों के द्वारा भी एक कमेटी बनाई गई, एक समिति बनाई गई जो मदन मोहन मालवीय, मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में बनाया गया था। मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में बनाया गया और मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में उस कमेटी का नाम था तहकीकात, तहकीकात कमेटी, तहकीकात कमेटी या तहकीकात कमीशन का गठन किया गया मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में। और ये दोनों किस, किस चीज से जुड़ा हुआ है? आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड से जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया प्रथम जन आंदोलन कौन था? जन आंदोलन की बात की जा रही है तो प्रथम जन आंदोलन को अगर देखें तो पहला जन आंदोलन था उनका असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन, non cooperation movement, non cooperation movement यानी किसी भी प्रकार से अंग्रेजों को सहयोग नहीं देना है, यानी वहां पर जितने भी दफ्तर में कार्य करते थे लोग, उन्होंने अपना दफ्तर में जो नौकरशाही जो पेशा है उसे छोड़ दिया, साथ ही साथ वकीलों ने वकालत छोड़ दी, बच्चे जो हैं यानी कॉलेज में जाने वाले बच्चों ने इस कॉलेज को भी छोड़ दिया और स्कूलों को त्याग दिया। ठीक है, तो ये असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई थी 1920 में, 1920 में, और इसी को कहा गया प्रथम जन आंदोलन, प्रथम जन आंदोलन। नमक आंदोलन जो है, नमक आंदोलन के बारे में याद रखिएगा, नमक आंदोलन जुड़ा है सविनय अवज्ञा आंदोलन से। नमक आंदोलन जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन से जुड़ा हुआ है और इसकी शुरुआत हुई थी वर्ष 1930 में। वर्ष 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। साथ ही साथ भारत छोड़ो आंदोलन 1942 को शुरू हुई थी, 1942। क्लियर है? तो ये कुछ प्रमुख आंदोलन है, असहयोग आंदोलन, नमक आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन, जो महात्मा गांधी के द्वारा ही चालू किया गया, जिसमें जन आंदोलन था आपका सविनय अवज्ञा, जन आंदोलन था आपका असहयोग आंदोलन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा चौरी चौरा कांड की वास्तविक तिथि है? 5 फरवरी उन्नीस सौ बयानवे, 4 फरवरी उन्नीस सौ बाईस, 2 फरवरी उन्नीस सौ बाईस, 6 फरवरी उन्नीस सौ बाईस। तो मोस्टली वास्तविक तिथि की जगह कई पुस्तकों में दिया गया है, वो दिया गया है पाँच फरवरी, 5 फरवरी 1922 दिया गया, मोस्टली पुस्तक में ही दिया गया है। बट ये हुई थी घटना 4 फरवरी 1922 को, 4 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड हुआ था। अभी हुआ क्या था इसमें, चौरी चौरा जो है गोरखपुर में एक जगह है, गोरखपुर में एक स्थान पड़ेगा आपका यूपी के गोरखपुर में, और यहाँ पर हुआ यह था कि पुलिस थाने पर, पुलिस थाने पर लोगों की भीड़ ने इकट्ठा होकर आग लगा दिया था और उस पुलिस थाने में 22 सिपाहियों की मृत्यु हो गई थी। जिसके बाद, जिसके बाद यहाँ पर भारत में 1920 में याद होगा आपको असहयोग आंदोलन जो चल रहा था उसे गांधी जी ने वापस ले लिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चौरी चौरा कांड के बाद जो 1920 से जो इतना बड़ा आंदोलन चल रहा था 1922 तक चला, 1922 तक चला, वह आंदोलन को गांधी जी ने वापस ले लिया। अब गांधी जी ने यह आंदोलन वापस क्यों लिया? क्योंकि गांधी जी को अगर देखें तो गांधी जी जो है यहाँ पर हिंसा के खिलाफ थे, किसी भी प्रकार से हिंसा ना हो गांधी जी चाहते थे। और अब उन्हें लगा कि लोग जो है अपना धैर्य खो रहे हैं और कहीं ना कहीं लोगों ने हिंसा का ही मार्ग अपना लिया, जिसे मैंने शुरुआत में बोला <coughs> हमें किसी भी हालत में हिंसा के मार्ग को नहीं अपनाना है, अहिंसा के मार्ग पर चलना है। और ये गांधी जी के उद्देश्यों के खिलाफ था। इसी कारण से गांधी जी ने क्या किया, इस आंदोलन को वापस ले लिया, असहयोग आंदोलन को। और असहयोग आंदोलन यही चौरी चौरा कांड के बाद समाप्त हुआ था। तो असहयोग आंदोलन कब से कब तक चला अगर आपको पूछे तो आप बताएंगे वर्ष 1920 से 22 तक यह आंदोलन चला। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यानी कौन सा आपका गलत है आपको बताना है। अठारह सौ पचासी का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बंगाल विभाजन 1905, 1909 मार्ले मिंटो सुधार या 1930 असहयोग आंदोलन। तो देखिए यहाँ पर आप डायरेक्टली अभी बता सकते हैं इतनी सारी चीजों को पढ़ने के बाद कि मैंने बताया नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो हुआ <coughs> वह हुआ था आपका वर्ष 1920 में। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। जैसे कि हम देख चुके हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 28 दिसंबर 1885 को बॉम्बे में हो चुकी थी। इसकी स्थापना बॉम्बे में हो गई थी, बॉम्बे में। तो कांग्रेस की स्थापना 1885 में 28 दिसंबर को हुई थी। साथ ही साथ साथ ही साथ 1905, 1905 यानी कि 16 अक्टूबर 1905 को आपका बंगाल का भी विभाजन किया था। बंगाल को विभाजन करके बंगाल को दो पार्ट में बांटकर पूर्वी बंगाल और पश्चिम बंगाल में दो पार्ट में बांट दिया गया था। और जो मार्ले मिंटो सुधार है, मार्ले मिंटो सुधार, इस मार्ले मिंटो सुधार में क्या हुआ इसे देख लीजिए। इस मार्ले मिंटो सुधार में यहाँ पर, यहाँ पर हिंदुओं के साथ साथ, हिंदुओं के साथ साथ, हिंदुओं के साथ साथ आपके मुस्लिमों को पृथक निर्वाचन का अधिकार दिया गया, पृथक निर्वाचन का अधिकार दिया गया, पृथक निर्वाचन का अधिकार। तो जैसे कि आप जानते हैं अंग्रेजों की फूट डालो राज करो की नीति लॉर्ड कर्जन के द्वारा चालू हो गई थी। उसी के तहत आपका बंगाल का विभाजन हुआ। उसी के बाद आप देखेंगे 1906 में मुस्लिम लीग का गठन हुआ ढाका में, और वही आगे बढ़ते हुए मार्ले मिंटो सुधार आया, मार्ले मिंटो सुधार है। और इसमें क्या किया गया कि चुनाव में जो चुनाव होंगे उसमें जो मुस्लिम व्यक्ति है वो मुस्लिम नेता को ही वोट करेगा और हिंदू व्यक्ति है वो हिंदू नेता को ही वोट करेगा। जैसे आज के टाइम में वार्डों का चुनाव होता है या कहीं पर भी कोई चुनाव होते हैं, हम लोग का जो चुनाव है वो संयुक्त चुनाव होता है। इसमें कोई भी व्यक्ति किसी भी कैटेगरी का हो, उसको कोई हर वर्ग का व्यक्ति, जैसे अगर मैं मान लो कि बात ओबीसी कैटेगरी में खड़ा हुआ हूँ, यानी जो सीट है रिजर्व है ओबीसी कैटेगरी के लिए, तो वहाँ पे रहने वाले हर वार्ड के व्यक्ति तो मुझे वोट कर सकते हैं, चाहे वो एस टी एस सी हो या ओबीसी हो या जनरल हो, सभी को अधिकार दिया गया। बट यहाँ पर इस पृथक निर्वाचन में बोल दिया गया कि केवल मुस्लिम व्यक्ति ही मुस्लिम को वोट करेंगे और हिंदू व्यक्ति हिंदू को वोट करेंगे। यही नियम लाया गया था किसमें, मार्ले मिंटो सुधार में 1909 में। साथ ही साथ 1930 का, 1930 का सहयोग आंदोलन वाला ये वाला क्वेश्चन तो आपका जैसे मैंने बताया क्या था, ये 1920 है, तो यही आपका ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। बाकी ऑप्शन को हमने देख लिया। अगला प्रश्न है, स्वराज दल, स्वराज दल की स्थापना किस आंदोलन, किस आंदोलन, स्वराज दल की स्थापना किस आंदोलन की असफलता के बाद हुई? कौन सा आंदोलन असफल हुआ उसके बाद इसकी शुरुआत की गई? तो स्वराज दल जो बना असहयोग आंदोलन के बना, बाद बना। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो ऑप्शन नंबर ए जो है असहयोग आंदोलन, जैसे मैंने बताया चौरी चौरा कांड जो हुआ, चौरी चौरा कांड 1922 में जो हुआ, उसके बाद गांधी जी ने अचानक से, अचानक से इतना बड़ा जो 1920 से लेकर 22 तक का दो साल का इतना लंबा जो आंदोलन चला उसे वापस ले लिया।
जिस कारण से, जिस कारण से यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू और कुछ अन्य नेता, मोतीलाल नेहरू, ये सब जो नेता है ये क्या किए, अपनी एक अलग पार्टी बना ली, जिसमें एक स्वराज दल, एक स्वराज पार्टी की भी स्थापना हुई। और इस स्वराज पार्टी के अध्यक्ष बने थे, उनका नाम है स्वराज दल। स्वराज दल की भी स्थापना हुई और स्वराज दल की स्थापना करने वाले का नाम आप याद रखिएगा, इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1923 में और स्थापना करने वाले थे चितरंजन दास। चितरंजन दास ये थे संस्थापक और साथ ही साथ इनका साथ दिया था उस समय मोतीलाल नेहरू ने, मोतीलाल नेहरू ने साथ दिया था। एक और चीज आप याद रखिएगा, चितरंजन दास को, चितरंजन दास को एक और नाम से बुलाया, बुलाया जाता है। इन्हीं चितरंजन दास को या बोलना चाहिए, कई बार आपको देखने मिलेगा C R Das, C R Das. तो सी आर दास को बोला जाता है देशबंधु, देशबंधु, ठीक है। तो देशबंधु बुलाया जाता है किनको, सी आर दास को, सी आर दास को, ठीक है। तो इसके साथ ही आज का जो हमारा सेशन है वो समाप्त होता है। अब जो आगे लास्ट आपका एक और वीडियो आएगा जिसमें हम आधुनिक भारत के और प्रश्नों को देखते हुए भारत की स्वतंत्रता के बारे में देखेंगे चीज़ों को। और आधुनिक भारत के ये प्रश्नों को आप जरूर ध्यान से देखें, इसमें जो और भी आपको चीज़ें मिल रही हैं उसे आप प्रॉपर नोट करते जाएं और अपनी जानकारी को बढ़ाएं, ठीक है। तो इस तैयारी के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूं। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।